अगला टॉपिक है दोस्तों जो है crimiliasation of polities, जो अपराध होते हैं उनको जो है अब पॉलिटिक्स के जो है जो इलेक्शन कमीशन के द्वारा जो है जो भी कराए जाते हैं चुनाव। अभी फाइनली जो है 2020 में भी आया था एडवर्टाइजमेंट, जितनी भी पार्टियाँ थीं उनको जो है अपना एक जो है पिछला रिकॉर्ड जो है उसको जो शो करना रहता है पब्लिक पब्लिक के सामने, फिर उसके अकॉर्डिंग जो है अपने जो है डिसीजन को लेते हैं। जो जैसे आर्टिकल 14 हुआ, 14 14 के अंतर्गत जो है कोई जो है अगर कोई ऐसा कृत्य किए हैं या क्रिमिनल एक्टिविटीज़ किए हैं तो उनके लिए जो है क्या लाइबिलिटीज़ हैं उनको जो है हम लोगों को मिलता है crimiliasation of polities. फिर उसके बाद जो है आर्टिकल 19 2003 में क्रिमिनलाइजेशन रिसीव किया गया। पब्लिक इंटरेस्ट फाउंडेशन, इसमें जो है एक केस है पब्लिक इंटरेस्ट फाउंडेशन बनाम यूनियन ऑफ इंडिया 2020 का दोस्तों ये केस है। जो है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है इलेक्शन कमीशन जो है इसकी जो है जांच करती है कि उनके जो है पॉलिटिशियन के जो पिछले रिकॉर्ड क्या हैं उनके जो है, ताकि जो है जो समाज में जो सोशल सोसाइटी में जो है शांति व्यवस्था स्थापित की जाए, ताकि जो है लो, लो, जो है हमारी देश का आर्थिक विकास हो। इस तरीके से जो है crimiliasation of politician के अंतर्गत ये चीज़ें हमें देखने को मिलती है।